इस वीडियो में हम बताने वाले हैं, जब हम Axis Bank के थ्रू हमारा जो मोबाइल नंबर वेरीफाई करने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पर इस तरह से एक तरह से एरर या फिर इस तरह से लिख कर आता है, जिसमें लिखा होता है your registration has been determined, please contact the nearest branch of reactivation. तो इस तरह से क्यों आता है एंड जो हमारा Axis Bank पे रजिस्टर वगैरह है वो क्यों नहीं हो रहा, इस वीडियो में आपको बताता हूँ। तो बेसिकली होता ये है कि जब हम रजिस्टर वगैरह करने की कोशिश करते हैं Axis Bank के अंदर, तो वहाँ पर इस तरह के जब एरर लिख कर आता है, इसका मतलब क्या होता है वो समझते हैं पहले। तो इसका ये मतलब निकल कर आता है कि जब हम Axis Bank को इस्तेमाल पहले कर रहे थे, लेकिन हमारा जो अकाउंट है या फिर रजिस्ट्रेशन है उसे डिटरमाइन यानी बंद कर दिया गया है Axis Bank की तरफ से। इसके कई सारे रीज़न हो सकते हैं। इसमें से एक आधा रीज़न ये होता है कि हम बहुत ज़्यादा दिन हो जाते हैं लेकिन Axis Bank को इस्तेमाल नहीं करते, उस अकाउंट का इस्तेमाल नहीं करते, उसमें कुछ लेन देन वगैरह नहीं करते हैं। इस वजह से Axis Bank का जो अकाउंट है वो कुछ टाइम के लिए फ्रीज कर दिया होता है एंड उस केस में हम ऑनलाइन तरीके से भी उसको यूज़ नहीं कर सकते, हमारा रजिस्ट्रेशन वहाँ पर बंद कर दिया जाता है। या फिर दूसरे केस में ऐसा हो सकता है कि आपने Axis Bank में कुछ लेन देन ना की हो या फिर वहाँ पर जो पैसे वगैरह ऐड नहीं किए हो, उस वहाँ पर मिनिमम जो बैलेंस होता है वो भी आपने नहीं रखा हो, तो उस केस में भी आपका रजिस्ट्रेशन वहाँ पर बंद कर दिया जाता है एंड आपके अकाउंट को फ्रीज कर दिया जाता है। तो इस केस में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिया जाता है, अगर आप फिर से रिएक्टिवेट करना चाहते हैं तो आपको अपने नियर बाय किसी भी बैंक में जाना है एंड वहाँ पर जाकर जो भी आपका मसला है, जो भी आपकी प्रॉब्लम है उनको बतानी है एंड जो भी केवाईसी वगैरह जो आपका बाकी है या फिर कुछ अदर इशू है तो वो आपको कंप्लीट करके आपका जो रजिस्ट्रेशन है या फिर रजिस्ट्रेशन आईडी है वो फिर से एक बार एक्टिवेट वहाँ से करवा लेनी है। इस वीडियो में हमने सब कुछ आपको बता दिया है, I hope आप समझ गए होंगे। अभी भी कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।